मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान प्रसिद्ध सिद्धपीठ बगाज माता मंदिर पहुंचे। यहां पहुंचकर मुख्यमंत्री ने विधि पूर्वक पूजा अर्चना कर एक विशाल आम सभा को संबोधित किया। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने टीकमगढ़ में दस हजार नौ सौ अठारह हितग्राहियों को एक करोड़ उनतीस लाख सैंतीस हजार मूल्य के आवासीय भूखंडों के वितरण कार्यक्रम का शुभारंभ कन्या पूजन व दीप प्रज्वलन कर किया। वहीं भू अधिकार पत्र वितरण कार्यक्रम में दो सौ पचपन करोड़ से अधिक लागत की बांध सुजारा समूह जल प्रदाय योजना का शिलान्यास किया। इसके साथ ही महिला सरपंच प्रतिनिधियों को कलश सौंपे। मुख्यमंत्री जी ने कहा, पढ़ने लिखने वाले बच्चे अच्छे से पढ़ाई लिखाई करें, फीस की चिंता न करें, फीस प्रदेश सरकार भरेगी। कार्यक्रम के दौरान दूर दराज से आए लोगों का जन सैलाब के साथ ही शहर के गणमान्य नागरिक एवं प्रशासनिक अधिकारी मौजूद रहे। टीकमगढ़ से सुबोध पाठक की रिपोर्ट।
विधायक जी को भी पता है, सभी को पता है।
मित्रों, मैं बहुत आज आनंद और प्रसन्नता का अनुभव कर रहा हूं।
बिल्कुल बिल्कुल।
टीकमगढ़ जिले से जो समस्या मैंने देखी थी हथेरी गांव से,
जी। जी।
जहां मुझे कई भाई बहनों ने रोक के ये बताया था कि रहने की जगह
जी।
हमारे घर में नहीं है, क्योंकि एक घर में बहुत सदस्य हो गए, कई पीढ़ियों पहले के मकान है पूर्वजों के, और तब मुख्यमंत्री भू आवासीय अधिकार योजना बनाई और मैंने तय किया कि टीकमगढ़ से ही उसको लागू करेंगे। दस हजार पाँच सौ से ज़्यादा भाई बहनों को आज जमीन के पट्टे प्रदान किए गए हैं, मतलब जमीन उनको दी गई है और अब वो अपनी जमीन पर रह सकेंगे। लेकिन ये अभियान केवल टीकमगढ़ जिले में नहीं, पूरे प्रदेश में अब चलेगा। और जिनके पास रहने की जगह नहीं है या एक घर में इतने परिवार रह रहे हैं, दादाजी, उनके बेटे, फिर उनके बेटों के बेटे, के रहने की जगह ही नहीं है, ऐसे पात्र हमारे साथियों को पहचान के ये भूखंड प्रदान किए जाएंगे किए जाएंगे पूरे मध्य प्रदेश में।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।